ही वरीवान, वेलकम तो कारण क्रण्च, इस सीरीज में हम कवर कर रहे हैं नितिन सांगवान सर के एसेंशल सोशालोजी, तो करण्टली हम चैप्टर फोर कवर कर रहे हैं, उसका आज हमारे जो फर्स थिंक करें कालमाक्स उसका आज लास्ट लेक्चर है, तो डू स्टे तिल काफी इंपोर्टेंट चीज़े इसने हम डिसकास करेंगे, एक्जाम पोइंट ओफ यू से काफी इंपोर्टेंट है, ठीक है, तो फ्लू अभी भी वैसे का वैसा ही है, आपको थोड़ा करना पड़ेगा, कॉंप्रमाइज, वोईस, डेसिबल पर, एनेजी लेवेल्स पर, बागी कॉंसेप्ट मैं आपको अच्छे से समझा दूंगी, तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर, दिखो अभी तक हमने कालमाक्स का ये डिसकस कर लिया, ये सारा, क्लास और सोसाइटी, कैसे क्लास उनका सेंट्रल कॉंसेप्ट है और पोलराइजेशन हो जाएगी, तो तो अल्टिमेटली जो इंटर्मेडिरी क्लासेज है या वो अपर मोबिलिटी से बजोईजेशन ही या प्रोलिटरियनाइजेशन वो कॉंसेप्ट भी एक्स्प्लेइन कर लिया, फिर क्लास को अवेर होने की जरूरत है, एक्स्प्राइटेशन को रोकने के लिए, तो अभी क्लास इंट्सेल्फ में है, कैपितलिजम में क्लास फॉर इट्सेल्फ बन जाएगी, ठीक है, यह सारा कॉंसेप्ट जो है, मैंने एक्स्प्लेइन कर लिया है, if you want you can go through the video once again, now let's start today's lecture, मार्क्स जो है, वो देखते हैं क्लास को in terms of antagonistic cooperation, देखो antagonistic यह no, conflict, ठीक है, और cooperation, इसका क्या मतलब हुआ, कि capitalism में क्या होता है, exploitation for example हो रही है, labor class की, लेकिन यह भी तो देखो, वो exploit होने दे रहे हैं, क्यूंकि, वो individual exist नहीं करते हैं, उनमें interdependence है, capitalist को labors की जरूरत है काम करने के लिए, ताकि वो profit कमा सके, वो labors खुद, क्यूंकि एक so-called गरीब तबके को belong करते हैं, उनको काम की जरूरत है, इस वज़़े से वो खुद को यह करने दे रहे हैं, exploit करने दे रहे हैं, तो इसी वज़़े से interdependence है, इसलिए relation continue हो रहा है, ठीक जो class struggle है, is also inherent in Marxian conception of class, यह clear हो गया कली, हमें हर mode of production, that means हर stage में हमें haves and have-nots मिलेंगे, they enter into the relations of production, owner या owned, ठीक है, और इस antagonistic cooperation की वज़़े से, class इसके बीज में struggle होगा, और यह struggle keeps on increasing, Marx निखा था, history of hitherto, hitherto means until now, existing societies जो है, is history of class struggle, और class struggle acts as a motor of history, ठीक है, समझ गहें, कि अभी तक की जिती भी classes रही है, existing societies रही है, उन societies के चलते चलते, आपका class struggle भी continue हो रहा है, तो अभी तक की जो history है, existing societies की till now, जितनी सारी societies रही है, वो same है, किसके history of class struggle के, क्योंकि हर mode of production में, हर stage में, आपको class struggle भी देखने को मिलेगा, जैसे जैसे society change हो जाएगी, ऐसे वैसे class struggle भी जो है, वो change होता जाएगा, ठीक है, ये एक मिनिट पर ले, set कर लेते हैं, अब देखो, ये class struggle, it is not smooth, mediated by number of factors, अब class जहाँ पर struggle है, तो वो smooth तो नहीं होगा, conflict है दो चीजों के बीश में, वो smoothly तो conflict नहीं चलेगा, problems होँगी, forces of production, जो हैं, they keep on changing, which require entirely new set of relational production, old relations come into conflict with new relations, there were contributing to class struggle, देखो, अगर आपको मैं example, समझाओ, यहाँ पर example given भी है, देखो, feudal system में क्या होगा, land-based society है आपकी, ठीक है, तो आइस्ता-इस्ता जब लोग land से profit कमाना शुरू करेंगे, थोड़ी पो savings होगे और आइस्ता-इस्ता हमारी industrial society immersion होना स्टार्ट हो जाएगी, ठीक, अब अभी आप feudalism में ही हो लेकिन कहीना की land सब आप factories में switch करने लगे हो, that means forces of production change हो जाएंगे, अब इसमें relational production क्या था, इसमें आपके peasants होते थे, serfs वगेरा, उनको स्रिफ land पर काम करना होता था, घर नहीं छोड़ना होता था, mobility migration नहीं करनी होती थी, लेकिन industries में आपको workers की जरूरत है, जो geographically mobile हो, that means जो move कर सके, अपने villages छोड़के, industries के आसपास रह सके, ठीक है, तो एक conflict आ गया, पुराने peasants ने क्या क्या आपके land की आई साइसे importance खतम होने लगी, क्योंकि peasants ही नहीं बचे, वो factories की तरफ चले गए, factories का काम करने के लिए, तो हर board of production में ऐसी एक struggle चल रहा था, एक conflict चल रहा था, जिसकी वज़ा से क्या हुआ, देखो, अब ये जो industrial owners है, ये भी वो चलाक owners थे, जिनको चाहिए था कि हमें कौन मिले, हमें मज़़ूर मिलें जो काम कर सके, ठीक है, उनको वो चाहिए था, तो जो आप बोल सकते हो, इस society के जो haves में आते थे, उन्होंने भी साथ दिया इस पुरानी society के have nots का, अपना मतलब पूरा करने के लिए, उन्होंने इनको कहा कि हाँ, ठीक है, कि वो वाली society हमें change करनी है, उनको ये बढ़काया है, आग बढ़काई कि हाँ, आप लोग exploit हो रहे हो, आप लोग छोड़ दो ये societies, आप यहाँ आ ये feudal society खतम करके industrialization, industrial societies की तरफ आगे, ये सोचे कि वहाँ में better life मिलेगी, और halves भी उनको आग में घी डाल रहे थे, कि हाँ आप आजो, यहाँ better life मिलेगी, वो यहाँ आप फिर से exploit होने लगे, ठीक है, यहाँ की exploitation continue हुई, क्योंकि वहाँ भी उनको उक्साया गया, कि हाँ लोग आ जाओ यहाँ पर, वो society छोड़ो, यहाँ पर आपको better society मिलेगी, पर वहाँ पर उनकी exploitation कम नहीं हुई, बड़ी, बड़ी ही, ठीक है, अगर आप इसको यहाँ Indian society के context में भी देखो, क्या होता है, जो caste-based societies है, sorry, caste-based political parties जो है, वो आपको बोलते हैं, क्याँ आप exploit हो हमें वोट दो, हम help करेंगे, वगेरा, वगेरा, यह चीज़ इशू उठाते हैं, यह इशू उठाते हैं, इलेक्शन के टाइम पर, और ultimately क्या हो रहा है, अगर आप, यह society में क्या हो रहा है, यह अगर आप देखोगे, तो उतनी ज़र चेंज़ भी नहीं आ रही हैं, अभी ठीक है, तो ऐसा हुआ, कि एक दलित गोडी चड़ा, और उसको माद दिया गया इस बात पर कि वो कैसे गोडी चड़ सकता है, वो so-called lower caste है, तो ऐसे इंसिलेंसे दिखाते हैं, कि society उतनी नहीं बदली है, तो उनकी दुखती रग पर हाथ रखते हैं, कुछ power hungry लोग, उनको बस power में आना होता है, ultimately उनकी condition जो है, वैसी की वैसी रह जाती है, उसी को अगर आप Marx के lens से देखो, तो Marx ने बात गलत नहीं गई थी, industrial society के जो emerging factory owners थे, उन्होंने कहा, कि हाँ, आप लोग ठीक कर वहाँ पर exploit हो रहे हैं, आप लोग यहाँ जाओ, क्यूंकि उनको अपना मत industrialist में बन गए, तो उन्होंने जल्दी खुद को switch किया land से industrialist, और जो कम अकल जमीनदार थे, कि नहीं, जमीन ही हमारा कभी change नहीं होगा, वो वहीं रह गए और उनकी condition उतनी जदा improve नहीं हुई, तो जो इसके halves जल्दी switch कर गए, और industrial society के halves में आ गए, तो वो वहाँ की capitalist बन से हैं, यह हो गया, Marx also sees increasing class in terms of increasing alienation, हमें पता है, alienation peak में कहाँ पे होगी, capitalism में, यह में आपको alienation topic में अच्छे से समझाया हुआ है, ठीक है, हमने एक graph बनाया था, peak पे alienation होगी, alienation peak पे होगी, किसमें capitalism है, ठीक, फिर advanced communism जब आएगा, alienation फिर से zero हो जाएगी, जैसे आपकी primitive society में थी, primitive communism में थी, आगे दिखते हैं, जो mechanism of class struggle है, यह differ करता है, different societies में, based upon, factors and situations, हावर इसका जो fundamental nature है, वो same है, the mechanism is same in ancient and feudal mode, but different in capitalistic mode, यहाँ पर विस चीज को explain किया गया है, कि यह struggle है, यह ancient and feudal mode में same था, लेकिन capitalistic mode में यह different हो गया है, struggle, जैसे मैंने का, capitalism it sowed its own, it sowed seeds of its own destruction, कि मैं capitalism में वो सारी preconditions present थी, जिन्होंने क्या क्या है, जो किसकी तरफ इस हमें ले गई, एक, ले सकती थी हमें, एक revolt की तरफ, एक revolution की तरफ, ठीक है, revolution की तरफ, यहाँ देखते हैं, in ancient and feudal mode, the have not and the struggle was supported by the emerging class, which is a representative of the new forces of production, ठीक है, जो emerging class थी, is from the haves of the new modes of production, यही है, जो मैंने आपको भी explain किया, यहाँ पी, वो वही सारी चीज़े यहाँ पर बोली हुई है, देखो, यह जो mechanism of class struggle, यह differ करता था, different societies में, depending upon the factors and situations, feudalism और जैसे ancient society थी, उनका struggle kind of same था, लेकिन capitalistic mode में यह अलग हो गया, क्यूंकि इस mode में आपके पर सारे preconditions थे, जो आपको किसकी तरफ ले गए, एक revolt की तरफ, revolution की तरफ जा सकते थे, ठीक, ancient और feudal mode में have nots and their struggle was supported by the emerging class, वो कौन सी emerging class थी, 9 mode of production, that means industrial society के जो, आपके emerging industrialist थे, जो मैंना आपको अभी explain किया, which is a representative of new forces of production, ठीक, new force of production अब क्या आगया आपके, यहाँ बे technology, machine, machinery बगएरा, और वहाँ पे क्या थी force of production, आपका land, यह जो emerging class थी, is from the haves of new modes of production, thus ironically, the have nots in their own struggle, actually fulfill the interest of the emerging class, resulting in a situation of ours, ठीके, तो यह मैंना आपको भी explain किया उपर, यह आप पढ़ लेना, यही चीज़े लिखिया है, आपको कुछ extra नहीं है, Marx ने कहा था, history repeats itself, first as a tragedy, then as a farce, एक exploitation हुई, feudal society में already exploit हो रहे थे, इंडेस्टर जो emerging class थी, उसने कहा, आपको kind of arc भढ़ गाई, कि हाँ ठीके, वहाँ exploit हो रहे हो, यहाँ आजा, वहाँ पर उनको अपना interest सीधा करना था, तो अब वहाँ पर double exploitation स्टार्ट होगी, तो पहले आपके साथ tragedy होगी, बाद में comedy, तो इसलिए इसको Karl Marx ने कहा है, history repeats itself, first as a tragedy, then as a farce, अब capitalistic mode of production में, people, लोगों के पास कोई alternative नहीं होगा, जैसे ancient के बाद feudal था, feudal के बाद capital था, और alienation peak पे होगी, ठीक है, और भी काफी ऐसे जिसे homogenization, polarization, वो सारी चीज़े हो रही होंगी, तो ultimately अब आपके पास next step आएगा, एक revolution, और सारा जो यह आपका class system है, यह destroy हो जाएगी, ठीक, और एक किस्से होगा, क्योंकि अब आपनी class in itself, class for itself बन गई है, fine, आगे देखते हैं, earlier mode of production में, जो class struggle था, it resulted into a mere change of production, लेकिन यहाँ पे, change of mode of production, जैसे, master slave से आप, feudal lord और peasant में आगे, फिर feudal lord peasant से आप, capitalist और labor class में आगे, लेकिन यह सारी, जो अब जो change आएगी, जो capitalist society में आगी, उसको qualitative change बोलते हैं, क्यूंकि अभी सारा जो system ही है, यह खतम हो जाएगा, fine, क्या खतम हो जाएगा, आपके जो यह, inequality है, class based society है, अभी एक class से दूसरी class पर switch करें, लेकिन have, have not, वो concept हो जहीं रह रहा है न, अभी concept ही खतम हो जाएगा, और ही कहाँ पे होगा, capitalistic motor production में that workers gained a critical mass in terms of true consciousness, leadership, ideology and change the structure itself, thus the ensuing revolution is for emancipation of all, including the capitalist and the end of perpetual class struggle as well, ठीके, capitalism में हो जाएगा, एक true revolution thus, according to Marx, revolution will not come on its own, but it's possible only if some mature conditions exist, और वो सारी mature conditions कहाँ मिलेंगे आपको, capitalistic society में, इस mature conditions include, critical mass of workers, having consciousness, remind करो, class in itself, it's a class for itself, एक network of communication among workers, clear perception of common enemy, वगरा, एक ideology, एक organized form में, तो leadership भी generate हो जाएगी, यह सारी चीज़े, capitalism में present है, इसी लिए, यह revolution capitalism के बाद आएगा, जो workers revolution जो है, will result into a state of transition, जहाँ पहले workers will take over, और abolish करेंगे, सारी private property, तो हमारे पास, communally owned production आएगा, that means, अब जो profit होगा, वो सब लोग own करेंगे, और एक handful, लोगों के पास नहीं जाएगा, इस stage को Marx ने बोला, socialism, जहाँ पर state control करेगी सारा, finally state का influence भी खतम हो जाएगा, और proletariats जो है आपके, उनके पास rule आजाएगा, और हमके stage में आएगे, advanced communism में, आप जो completely classless society आपके आएगी, यहाँ पर class struggle, और dialectical materialistic process जो है, वो end हो जाएगा, ठीक है, यह चीज़ आपने पहले भी explain, मैंने आपको बोला था, dialectical materialism कैसे, last stage में, यह हैं, यह end होगा, fine, अब सब्सक्राइब तो, यह चीज़ पहले भी हमने बात की है, आप मेरे वो, dialectical materialism, historical materialism वाला lecture जो है, वो देख सकते हो, playlist से ढूण के, मार्क्स का जो ही concept था, कि socialism आएगा, फिर class system हो जाए, खतम हो जाएगा, classless society आएगी, वो एक utopian concept ही बनके रहे गया, क्योंकि वैसा नहीं हुआ, although socialism, communism आए, लेकिन वो उतने ज़ादा, आप बोल सकते हो, famous या, ऐसा कोई classless rule लेके आए, ऐसा कहीं भी देखने को नहीं मिला, तो ये उनका criticism है, Frank Parkin ने खा था, कि classes exist करती है, even socialist countries में भी थी, मार्क्स की prediction की class struggle intensify हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, क्योंकि capitalism सबसे ज़ादा कहा, epitermy of capitalism योरप है, और योरप में फिर आना चाहिए था ने, socialism, communism अगेरा, पर ऐसा नहीं हुआ, और जो workers से, वो भी effluent होते गए, उनने finally, अपनी demands और अपनी conditions इंप्रूव करने की बात की, ना कि इस capitalism को overthrow करने की, वेबर ने कहा, बाकी base of stratification भी है, यह हमें, वेबर जब ठिंक कर डिसकास करेंगे, तब पढ़ेंगे, लेंस्की ने कहा, कि breakdown of capitalism may not lead to socialism, other modes of production भी आ सकते हैं, इंसे इंडिया में क्या है, mixed economy का concept है, तो कही ना कहीं, हम capitalist से भी लेते हैं, capitalist के elements भी, और socialist के elements भी हैं, ठीक है, तो बाकी modes of production भी है, ऐसा नहीं एक खतम हो जाएगा, दूसरा आ जाएगा, तूसरे modes of production भी emerge हो रहे हैं, Dan Doff ने क्या कहा था, कि manual working class has become increasingly heterogeneous, और उन्हों ने क्या कहा था, कि कालवाक से homogenization ही हो जाएगी, क्यूंकि similar इसमें होंगे सारे conditions में होंगे, तो similar thought process होगा, लेकिन Dan Doff ने का ऐसा नहीं है, dissimilar force जादा जो है exist करता है, जो manual labors है, वो जादा dissimilar है, इसलिए उनकी unite होने के chances बहुत कम है, तो ऐसा कोई revolution जो है, वो नहीं आने वाला है, Modern Marxist essay Ralph Derendorf इन्हों ने क्या कहा था, modern capitalism ने खुद को modify किया है, दो Marx के ideas, they still hold relevance, लेकिन अब जो capitalism है, वो भी change हो रहा है, ठीक है, classes जो है, have further fragmented, वो division of labor जादा specialized हो गया है, तो unity, homogenization, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, fine, क्योंकि division of labor बें इतना जादा बन गया है, कि अभी unity नहीं कर सकती है, जो labor class है वो, Marx ने कहा था, capitalism sows its own seat of destruction, यह मैंने आपको बार-बर explain किया है, मैंने starting में भी यह पढ़ा था, इस lecture के, तो, यहाँ पर यही सारी चीज़े लिखी हुए है, जो मैंने आपको explain की है already, आप एक बड़ी go through this, अगर समझ में नहीं आथा, तो आप मैंसे पूछ सकते हो, comments में, मैं फिर इसके लिए, आपको explain कर लूँगे, पर यहाँ आपको समझ में आ जागे, वही सारी चीज़े हैं, जो हमने अभी तक पड़ी है, अब देखो, अगर question ऐसे आजाता है, कि current context में, Marx की relevance, तो आप यह सारी चीज़े इसमें लिख सकते हो, उनके concept अभी भी relevant है, understand करने के लिए, social order problems and individual, जैसे मैंने आपके हैं पे, caste politics की बात बताई, उसमें कहीं नहीं मार्क्स की ideology भी, जो है put forward कर सकते हो, Herbert Macuse, Adorno Hebermas, Grams का altrissor, इन्होंने मार्क्स के forward, ideas को carry forward किया, ठीक है, नियो मार्क्सिस ने कैसे understand किया, नियो कॉलिनलिज्म के इसमें lens में, नियो कॉलिनलिज्म के, और दिखाई तो कॉलिनलिज्म है, ठीक है, जो simple, आप जाके territorial control कर लेते, जिसे England ने किया, और India को अपनी colony बनाई, अब आप territorial control नहीं कर रहे हो, आप economy से उस country को खतम कर रहे हो, या अपना culture वहाँ infuse कर रहे हो, ठीक है, आप देखो, जितनी जदा westernization increase हो रही है, वो एक part है new colonialism का ही, कि आप दूसरे तरीकों से अब अपना foothold जो है उस country में, strong कर रहे हो, culture से, economy वगेरा से, और world system theory of Wallerstein, हमें यह पढ़नी भी है separately, यहाँ पर थोड़ा आपको बताती है, इन्होंने का था, world को divide किया था, core countries, semi-periphery countries, and periphery, यह होगी आपकी rich developed countries, इसमें developed, underdeveloped, दोनों, मतलब, middle range countries, जो middle range में लाए करती है, और periphery आपकी गरीब countries, तो इन्हें का था, core countries, जो हैं, वो इनको exploit करती हैं, इसे African countries मान लो, सस्ते में वहाँ से labor मंगाया, ठीक है, और उसको use किया, अपने फायदे के लिए, अपने profit के लिए, तो कहीं ने कहीं, यह आप सारा Marx के concept से, आप उसको relate कर सकते हो, क्योंगि यह countries, इतनी depend हो गए हैं, core countries पे कि, अब इनके जो, political decisions है, उसमें भी interference है, core countries की, that means core countries, अपने profit के लिए, इतनी सारी countries, exploit कर रही है, तो यह भी कहीं न कहीं, आप Marx के lens से, देख सकते हो, इंडिया में नक्सल issue, यह सारा issue, land redistribution से ही, स्टार्ट हुआ था, तो वो भी, Marx के concept में, आप देख सकते हो, वो स्टार्ट हो जाएगा, लेकिन, उनके इसमें, defense में यह बोला गया, कि जो socialism उन्होंने कहा था, जो current socialism आया, वो Marx से socialism नहीं है, वो उससे similar नहीं है, तो आप यह नहीं बोल सकते, जो उन्होंने socialism के elements कहे थे, वो elements नहीं आए, क्योंकि इनमें आपस में dissimilarity है, ठीक है, और कई उन्होंने Marx को accuse किया है, economic determinist, मैंने पहले भी आपको बुला, economic reductionist की, सरफ economy की बात करते हैं, लेकिन, आप वो diagram याद करें, उन्होंने यह भी कहा था, कि आपका जो substructure है, यहाँ बिसे economy आगया, कि उन्होंने बाकी institutions की भी बात की थी, acknowledge is the influence of social superstructure on the economic infrastructure, ठीक है, तो यह जो दो है, यह interdependent है, यह economic infrastructure का, इस superstructure पे रही असर पड़ता है, और इस superstructure का वापस, economic infrastructure पे भी असर पड़ता है, तो कहने का यह मकसद है, कि बाकी institutions की भी बात हुई थी, और asiatic mode of production उन्हों सेपरेट लिखा था, कि वहाँ वैसे capitalism नहीं आया, जैसे बाकी countries में आया, तो वो उन्होंने खुझ से सेपरेट दिया, वो था, यह भी हमने last lecture में पढ़ा है, तो, while explaining, much of conditions, which also, which will result in overthrowing of capitalist mode of production, बाते भी हुई थी, this completes your Karl Marx, sorry अगर यह lecture का भी अबको tempo down, I am not feeling well, just as the condition better होगी, videos बैसे ही आना शरू हो जाएंगे, उतनी energy के साथ, till the time I upload next video, bye bye, thank you, have a great day,